हेलो स्टुडेंट्स, तो आज हम लोग बात करेंगे हैं हमिल्टोनियन उपरेटर के बारे में लेकिन उससे पहले हम लोग बता दें कि हम लोगों ने सारे वीडियो क्वांटम मेकैनिक्स के अप्लोड कर दी हैं जिसका प्लेइलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है अब वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं तो हमिल्टोनियन उपरेटर होता है एक उपरेटर जो कि हम लोग कॉम्टम मेकैनिक्स में यूज़ करते हैं जो कि टोटल एनरजी को दिखाता है और हम लोग जानते हैं कि टोटल एनरजी होता है काइनेटिक एनरजी और पोटेंशिल एनरजी का सन काइनेटिक एनरजी इन टरम्स आफ पोटेंशिल हम लोग सकते हैं पी स्क्वार बाइट टू एम लेकिन यह सिर्फ एक ही डिरेक्शन के लिए है या फिर एक dimension के लिए के सकते हैं लेकिन अगर हम लोगों को 3 dimension के लिए रिखना है तो वो P square by 2m in x direction P square by 2m in y direction P square by 2m in z direction और प्लस V V जो है potential energy को denote कर रहा है और हम लोग जानते हैं ऐसा हम लोगोंने quantum accounting से पढ़ा हुआ है P square by 2m को हम लोग लिख सकते हैं minus h square upon 8pi square m into del square upon del x square del by del x जो है partial differentiation है और जो h square upon 8pi square m है इसको हम लोग h cut के form में भी लिख सकते हैं इसको हम लोग बात में देखेंगे अब हम लोग momentum को x direction में जैसे लिखेंगे वैसे ही y direction और z direction में भी लिख सकते हैं और जब हम लोग value put कर देंगे इसकी equation पीछे जो हम लोगों ने देखा दा उसको तब आ जाएगा minus h square upon 8pi square m common हो जाएगा और del square upon del x square plus del square upon del y square plus del square upon del z square bracket में आ जाएगा और plus d potential energy अपने आप रहेगा और यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि जो replace करेंगे एक चीज लेकिन इससे पहले आप लोग देख लीजे कि जो del है उसे हम लोग नेवला operator कहते हैं जिसकी value होते del by del x plus del by del y plus del by del z और यहाँ पे एक और जब हम लोग इसका square कर देते हैं तो इसे हम लोग लापला cn operator कहते हैं जिसकी value होते del square upon del x square plus del square upon del y square plus del square by del z square तो जो total energy आएगी वह होगी minus h square upon 8 pi square m into del square plus v यहाँ पे हम लोगों ने value put कर दी लापला cn operator की अब इसको हम लोग h cut के form में देखेंगे तो इसकी value आएगी minus h cut square upon 2m into del square plus v यहाँ पे h cut की value जानते हैं हम लोग की h upon 2 pi होती है तो जो total energy आएगी वो Hamiltonian operator के form में ऐसे आएगी minus h cut square upon 2m del square plus v और हम लोग जानते हैं Hamiltonian operator into size equal to energy operator into size और energy operator के बारे में और momentum operator के बारे हम लोगों quantum mechanics वाले वीडियों में discuss किया हुआ है वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए चैनल को subscribe कीजिए ताकि हमारी नीवली वीडियो आए उसका notification आपको सबसे पहले मिले